दोस्तों, अगर आपने gramin dak sevak भर्ती 2023 के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन कर दिए हैं या फिर बहुत से लोग ऐसे हैं जिन लोगों ने अभी तक आवेदन नहीं किए हैं, तो आप इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखें। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किन-किन लोगों को आवेदन करना चाहिए और जिन लोगों ने आवेदन कर लिए हैं तो उनकी कट ऑफ कितने तक जा सकती है। यहाँ पर मैं आप लोगों को बिल्कुल लाइव पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूँ और जो पिछले नतीजे आए हुए हैं, यानी कि जो पिछली तीन लिस्टें आ चुकी हैं, जिन भी लोगों ने मई 2023 के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई किया है तो उन लोगों का जो कट ऑफ है वो कहाँ तक गिरा है, सभी कुछ इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं आप लोगों को देने वाला हूं। और अगर आप लोगों ने अभी तक जीडीएस के ऑनलाइन फॉर्म को फिलअप नहीं किया है तो कितने परसेंट वालों को और किन किन स्टूडेंट्स को इसमें फॉर्म को फिलअप करना चाहिए और किन किन लोगों को फॉर्म को फिलअप नहीं करना चाहिए, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। और साथ ही मैं आपको एक कंप्लीट पूरा फॉर्म रजिस्ट्रेशन से लेकर के फाइनल सबमिट तक मैं आप लोगों को फॉर्म फिलअप करके भी दिखाने वाला हूं, तो इसलिए आप लोग इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको जीडीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है और जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और यहाँ पर मैं आप लोगों को जिन भी लोगों ने मई 2023 में फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई किया था उनकी लिस्ट दिखा देता हूँ और पूरी कट ऑफ दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आएंगे, जीडीएस स्पेशल ड्राइव मई 2023 लिखा हुआ है और इसके जस्ट नीचे ही शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स लिखा हुआ है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को सभी स्टेट्स के नाम देखने को मिल जाएंगे, जिसमें कि आपका जो भी स्टेट है आपको सबसे पहले उस स्टेट पर आना है। मैं आपको यहाँ पर बेसिकली यूपी से दिखा देता हूँ क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ज़्यादातर व्यूअर यूपी से ही हैं। तो यूपी पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको तीनों ही लिस्ट देखने को मिल जाएगी। तो बात करें सबसे फर्स्ट लिस्ट की, तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे और फर्स्ट लिस्ट में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कितने परसेंट वालों का सिलेक्शन हुआ है। यहाँ पर दोस्तों पूरी फर्स्ट लिस्ट में आप लोगों को 100% वालों का ही सिलेक्शन मिलने वाला है। कहीं कहीं पर आप लोगों को अट्ठानवे पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट है, बाकी दोस्तों यहाँ पर सभी 100% वालों का ही सिलेक्शन हुआ है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सेकेंड लिस्ट की कि यूपी में सेकेंड लिस्ट की कट ऑफ कहाँ तक गई है। तो सेकंड वाले ऑप्शन पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हो कुछ ऐसा ही हाल है। यहाँ पर 100%, निन्यानवे परसेंट, कहीं कहीं पर दोस्तों यहाँ पर अट्ठानवे परसेंट भी आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर थर्ड लिस्ट के बारे में बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर थर्ड लिस्ट पर जब आप आएंगे, इसके बाद आप देखेंगे जो थर्ड लिस्ट है इसमें भी निन्यानवे परसेंट, अट्ठानवे परसेंट कुछ इस तरह से यहाँ पर कट ऑफ है, जो कि आप लोग ऑनलाइन ही लाइव प्रोसेस पूरा देख सकते हो। जिन भी लोगों के 100% हैं या फिर 99% है, 98% है, तो उन्हीं लोगों का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। इसके बाद दोस्तों अदर स्टेट्स की बात करें, जैसे कि राजस्थान, पंजाब हो गया, तो इसमें आप लोगों का स्टेट वाइज दिया हुआ है, आप लोग खुद ही चेक कर सकते हैं। यहाँ पर भी दोस्तों आप लोग देख सकते हो 100% वालों का ही फर्स्ट लिस्ट में चयन हुआ है। तो इसी तरह से आप लोग एक अनुमान लगा सकते हैं कि आपकी जितनी परसेंट है उस हिसाब से आपका इसमें फॉर्म जब आप ऑनलाइन करेंगे तो इसमें आपका सिलेक्शन होगा या फिर नहीं होगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो दोबारा से इसमें वैकेंसी निकाली गई है इसकी लास्ट डेट 23 अगस्त 2023 रखी गई है और 3 अगस्त 2023 से इसमें ऑनलाइन फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुके हैं। अब बात कर लेते हैं कि किन किन कैंडिडेट्स को इसमें ऑनलाइन अप्लाई करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, अगर आप लोग एससी और एसटी कैटेगरी से हैं तो यहाँ पर आपकी परसेंट जितनी भी हो आपको फॉर्म को फिलअप कर देना है, क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पर कोई भी फीस तो पे नहीं करनी पड़ती है, इसलिए अगर आपका सिलेक्शन नहीं भी हुआ तो भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। इसी के साथ अगर आप जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो यहाँ पर आप लोगों का हंड्रेड रुपये का फीस का पेमेंट करना पड़ता है। तो यहाँ पर अगर आप 80% से नीचे के हैं तो आपको बिल्कुल भी यहाँ पर फॉर्म को फिलअप नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों 80% से नीचे वालों का तो बिल्कुल ही कोई भी उम्मीद नहीं है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर 80 से 90 तक भी कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग अपनी तसल्ली के लिए फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों जो 90 से ऊपर वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उन सभी स्टूडेंट को जरूर ही फॉर्म को फिलअप करना चाहिए, क्योंकि उनके चांसेस हैं कि यहाँ पर उनका नाम आ सकता है। और बाकी दोस्तों मैंने आप लोगों को यहाँ पर कंप्लीट शॉर्ट लिस्ट दिखा दी है कि किन किन लोगों का यहाँ पर और कितने परसेंट वालों का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि जिन लोगों ने अभी तक फॉर्म को अप्लाई नहीं किया है तो वह किस तरह से अभी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अभी आप लोग देख सकते हो इसकी लास्ट डेट बाकी है, अभी आप 23 अगस्त तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो फॉर्म को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको एक लिंक दे दूंगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और इसके बाद वैलिडेट मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। इसके बाद ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जो भी ओटीपी आया है उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल करना है और इसके बाद सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए आपका जो मोबाइल नंबर है वह सक्सेसफुली यहाँ पर वैलिडेट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी देनी है और इसके बाद वैलिडेट मेल वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने जो भी ईमेल आईडी दी है इस ईमेल आईडी पर भी एक ओटीपी सेंड किया जाएगा और उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल करना है। और ओटीपी फिल करने के बाद सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी भी वैलिडेट हो चुकी है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम फिलअप करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने फादर या फिर मदर का नाम फिल करना है और आप जो भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन फिलअप करेंगे वह अपने हाई स्कूल की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही आपको फिल करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, ये भी आपको अपने हाई स्कूल की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही फिल करना है। यहाँ से आपको अपना जेंडर सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कम्युनिटी सिलेक्ट करनी है, यानी कि कैटेगरी आप किस कैटेगरी के हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर सर्कल सिलेक्ट करना है, आपने जो भी हाई स्कूल पास किया है वह कौन से स्टेट से पास किया है। इसके बाद आपने कौन सी सन में पास किया है वह सन आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है।
और इसके बाद आपको एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा को आपको सेम टू सेम यहाँ पर फिल करना है। सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आना है और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपने आधार कार्ड की इन्फॉर्मेशन को फिलअप करना है। जैसे कि सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने आधार नंबर को एंटर करना है। अगर कोई भी डिसेबल पर्सन है तो आपको येस या नो में यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है आपने जो भी हाई स्कूल पास किया है उसमें कौन कौन सी लैंग्वेज थी, तो जो भी लैंग्वेज थी वो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है, यानी कि आपने हाई स्कूल कौन सी लैंग्वेज से पास किया है। तो इसके बाद यहाँ पर क्या आप एम्प्लॉय हैं, अगर हैं तो यस करेंगे, अगर नहीं हैं तो आपको नो करना है। और इसके बाद जो एनओसी वगैरह मांग रहे हैं, अगर आप एम्प्लॉय हैं तो आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने एक फोटो को अपलोड करना है और साथ ही आप लोगों को यहाँ पर अपने सिग्नेचर को अपलोड करना है। और ध्यान रहे आप जो भी अपना फोटो को अपलोड करेंगे उसका साइज 50 केबी से कम होना चाहिए और साथ ही जो भी सिग्नेचर अपलोड करेंगे उसका साइज 20 केबी से कम होना चाहिए। और सभी कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद फोटो सिग्नेचर को अपलोड करने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप लोग सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपने जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन को फिलअप किया होगा सभी का ओवरव्यू आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। अगर इसमें से आपके सभी कुछ डिटेल सही है तो आपको यहाँ पर कंसेंट देना है और इसके बाद सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है और आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिल चुका है। और आपको इस रजिस्ट्रेशन नंबर को कॉपी करके रख लेना है या फिर आपको इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। और इसके बाद आपको कंटिन्यू टू अप्लाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर आ चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पर सर्कल सिलेक्ट करना है कि आप कौन से सर्कल से अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ पर क्लिक करेंगे सभी स्टेट्स के नाम आ जाएंगे और इसके बाद सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोबारा से आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप करना है और इसके बाद एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा को आपको सेम टू सेम यहाँ पर फिल कर देना है। और इसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करना है। ऊपर के साइड में आपकी कुछ डिटेल पहले से ही फिलअप रहेगी और आपको यहाँ पर एड्रेस डिटेल को फिल करना है। एड्रेस डिटेल में सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने हाउस नंबर या फिर डोर नंबर, अपार्टमेंट नंबर को फिल करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर स्ट्रीट का नाम फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको विलेज का नाम फिल करना है। यहाँ पर आपको अपने पंचायत का नाम फिल करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने एरिया के पिन कोड को एंटर करना है। सभी कुछ डिटेल आपको यहाँ पर फिल करने के बाद अगर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको इस वाले बॉक्स पर टिक लगा देना है। तो आपका जो भी कम्युनिकेशन एड्रेस होगा वही यहाँ पर आ जाएगा। अगर अलग है तो आपको यहाँ पर अलग फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपसे क्वालिफिकेशन डिटेल मांगी जा रही है। इसमें आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे बोर्ड मांगा जा रहा है कि आपने हाई स्कूल कौन से बोर्ड से किया है। बोर्ड को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर रिजल्ट टाइप को सिलेक्ट करना है, जिसमें मार्क्स सिलेक्ट कर लेने हैं।
सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आएंगे और इसके बाद यहाँ पर सब्जेक्ट आपको सिलेक्ट करना है और सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर आप लोगों को मार्क्स सिलेक्ट करने हैं। तो जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले हम हिंदी को सिलेक्ट करेंगे। अब हिंदी में 100 में से कितने मार्क आए हैं वो आपको इस वाले बॉक्स में फिलअप कर देना है। इसी तरह से यहाँ पर आप लोगों को दूसरे सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है और उसमें कितने मार्क आए हैं वो आपको यहाँ पर टाइप करते जाना है। इसी तरह से हाई स्कूल में टोटल 6 सब्जेक्ट होते हैं, तो छः सब्जेक्ट के नंबर आप लोगों को यहाँ पर अलग-अलग फिल कर देने हैं। और दोस्तों ये सभी कुछ मार्क्स फिल करने के बाद और सभी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा और अब आपको यहाँ पर डिवीजन सिलेक्ट करना है। क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सभी डिवीजन आ जाएंगे, लेकिन इनमें से आप सिर्फ एक ही डिवीजन सिलेक्ट कर सकते हैं। डिवीजन का मतलब आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है, तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट में ही करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पर डिवीजन का नाम सिलेक्ट कर लेता हूँ। डिवीज़न का नाम सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आपके डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत यानी कि आपके डिवीज़न के अंतर्गत जितनी भी पोस्ट अवेलेबल होंगी वह सब आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएंगी। और यहाँ पर आप लोगों को ये भी देख लेना है, अपनी कैटेगरी वाइज देख लेना है। जैसे कि यहाँ पर ये वाली एक डिवीज़न है और इसमें ओबीसी है। अगर आप ओबीसी के कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर ये चीज़ जरूर देख लेनी है। इसके बाद आप जहाँ पर भी अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर एंटर कर देना है। जैसे कि आप अगर इस वाले एरिया में जॉब करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर फर्स्ट एंटर कर देना है। इसके बाद यहाँ पर ओबीसी में दूसरी जगह भी करना चाहते हैं तो इसी तरह से आपको यहाँ पर सेकेंड एंटर कर देना है। इसके बाद यहाँ पर थर्ड, इसी तरह से आप जितनी चाहें 10-20 डिवीज़न आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट कर लें। यहाँ पर नीचे की साइड में आपको 1 2 3 4 ऐसे करके ऑप्शन दिए रहेंगे, तो आप इन पर क्लिक करके नेक्स्ट पेज पर जा करके डिवीज़न को सिलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद आपको कुछ नीचे की साइड में आना है, यहाँ पर आपको एक कंसेंट देना है और इसके बाद कुछ नीचे की साइड में आएंगे, सेव एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर लिख के आ जाएगा data submitted successfully, please pay the fees, complete the application process. अब आपको क्या करना है, फीस का पेमेंट करना है। अगर आप जनरल या फिर ओबीसी से हैं तो आपको यहाँ पर हंड्रेड रुपये की फ़ीस का पेमेंट करना होगा। यहाँ पर ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर सभी कुछ इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। इसके बाद मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर पेमेंट पेज आ जाएगा। यहाँ पर हंड्रेड रुपये आप देख सकते हैं। पेमेंट आप credit card, debit card, net banking, UPI wallet और क्यूआर कोड के माध्यम से भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं क्यूआर से पेमेंट करना चाहूँगा तो क्यूआर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट your QR और इसके बाद भीम यूपीआई वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे।
और इसके बाद मेक पेमेंट हंड्रेड वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक क्यूआर कोड आ जाएगा और इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आपको हंड्रेड रुपये का पेमेंट कर देना है। यहाँ पर देखिए हमारा पेमेंट कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद लिख के आ गया है एप्लीकेशन सबमिटेड सक्सेसफुली। इसके बाद ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद देखिए हमारे सामने फाइनल प्रिंट आ चुका है और अब हम इस एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। यहाँ पर सभी कुछ इन्फॉर्मेशन आ जाएगी और इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो प्रिंट का ऑप्शन आ चुका है और जो भी मैंने यहाँ पर पोस्ट सिलेक्ट की थी वह सभी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। और इसी के साथ ऊपर के साइड में सभी कुछ इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, हमारे सिग्नेचर वगैरह आ चुके। और प्रिंट करने के लिए प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और अगर आपके पास प्रिंटर है तो आप इस वाले फॉर्म को यहीं से प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आप लोगों को रजिस्ट्रेशन से लेकर के फाइनल प्रिंट आउट तक का कंप्लीट प्रोसेस बता दिया है कि किस तरह से आप लोग india post GDS vacancy में ऑनलाइन ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, किस तरह से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है या फिर कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही और मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।